हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं comparison between the Bassbuds Pro जो नया वाला मॉडल है 2021 में लॉन्च हुआ है एंड the pTron का Bassbuds, ठीक है। तो इन दोनों का प्राइस रेंज थोड़ा सा अलग है, बट क्या आपको थोड़ा एक्स्ट्रा देके प्रो नया वाला खरीदना चाहिए कि Bassbuds ही खरीदना चाहिए, वो थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे और आपको बताएंगे कौन सा बेस्ट रहेगा। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे Instagram पे फॉलो कीजिए at the rate R C media house. And दोनों ही प्रोडक्ट्स का link description and comment section में रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले प्राइस से। तो जो प्रो नया वाला लॉन्च हुआ है <clears throat> आपको दिखा भी देता हूं। So these are the new pro. इसका रिव्यू वीडियो अनबॉक्सिंग देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। तो these have been launched at one thousand two hundred rupees, one one nine nine. Whereas जो Bassbuds है वो अभी जब मैंने चेक किया 899 का मिल रहा है दोस्तों। आपको एक बार दिखा भी देता हूँ देखने में कैसा है। तो these are the Bassbuds, ठीक है, ऐसा देखने में है। एंड जो आपको दिखाया ये वाला मॉडल, ये देखने में मतलब पिक्चर आपको दिखा देता हूँ पिक्चर में देखने में कैसा है। तो these look like this, ठीक है। तो अराउंड 900 300 रुपीज एक्स्ट्रा क्या आपको देना चाहिए एंड प्रो खरीदना चाहिए कि 300 बचा के Bassbuds ही खरीदिए। तो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी की बात करें दोस्तों तो ये नया वाला मॉडल में ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट आता है, वेराज Bassbuds में ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट है, तो that is slightly better. फिर ड्राइवर्स की बात करें तो इसमें 8 mm का ड्राइवर्स आता है, वेराज जो Bassbuds है उसमें 10 mm का ड्राइवर्स आता है। This is how the earbuds look. तो 8 mm, 10 mm आप सोचेंगे कि Bassbuds का साउंड बेटर रहेगा, राइट, उसका बड़ा है, बट नहीं दोस्तों, इसमें क्वालिटी डिफरेंस है। मैंने इनका 10 mm का भी यूज किया है दूसरा मॉडल, बट 10 mm का या मतलब जो ड्राइवर है उसको मैंने सुना है, and I would definitely say the 8 mm का quality is much better than the 10 mm। इसका साउंड क्वालिटी का एक्सपीरियंस मच बेटर रहेगा दोस्तों। अगर आपको डिटेल में जानना है कैसा है तो मेरा रिव्यू वीडियो देखेंगे तो उसमें प्रॉपर पता चल जाएगा। But in summary the 8 mm of pTron, ये नया वाला, is better than the 10 mm जो Bassbuds में मिलता है, ठीक है। And the difference is definitely significant, आपको पता चल जाएगा। और 300 एक्स्ट्रा देख के जो साउंड क्वालिटी अलग मिलेगा ना, that is definitely worth it. उसके बाद चार्जिंग कैपेसिटी की बात करें तो चार्जिंग केस Bassbuds का थोड़ा बेटर है दोस्तों, उसमें 400 mAh का बैटरी मिलता है, वेराज इसमें 300 mAh का बैटरी मिलता है, तो थोड़ा सा ज्यादा बैटरी लाइफ उसमें मिलेगा। चार्जिंग की बात करें तो नया वाला में टाइप सी मिलता है दोस्तों, वेराज Bassbuds में माइक्रो यूएसबी मिलता है। एंड अब जो ईयरबड्स है उसका भी बैटरी थोड़ा कम है इसमें, इसमें 40 mAh का मिलता है, वेराज Bassbuds में 50 mAh का मिलता है, तो थोड़ा सा बैटरी लाइफ उसमें बेटर मिलेगा। बट ओवरऑल दोस्तों I would definitely say आप 300 एक्स्ट्रा दे के Bassbuds Pro वाला लीजिए। Definitely it is worth it for the 3000 sound quality will be better, type C भी मिल जाता है एंड ऑल्सो दिखने में थोड़ा सा अलग है, but that depends on personal choice, but still वो साउंड क्वालिटी के लिए आई वुड डेफिनेटली से आप 300 एक्स्ट्रा दे के खरीद लीजिए। बट अगर आप सोच रहे थे कि नहीं हमारा बजट 900 रुपीज ही है, हम नहीं खरीद सकते थ्री वो एक्स्ट्रा देके, तो Bassbuds also good option, but definitely these are better for the 300। आपको डेफिनेटली वैल्यू मिल रहा है दोस्तों। So I would suggest go for the pro. Description में लिंक रहेगा तो आप डायरेक्टली क्लिक करके खरीद सकते हैं अगर ऑलरेडी मन बना लिए। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे Instagram फॉलो कीजिए at the rate R C media house. आज के लिए इतना ही था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.